SSC CGL के एग्जाम में अभी लगभग दो महीने हैं बाकी और testbook आपको दे रहा है CGL में सफलता की चाबी। CGL की डेली क्लासेस की सच चुकी है झांकी। हमारी एक्सपर्ट फैकल्टी हर सब्जेक्ट पर आपकी पकड़ मजबूत कराएंगे ताकि एग्जाम में कोई कसर ना रह जाए बाकी।
सुबह साढ़े दस बजे मैं बढ़ाऊंगा आपका सामान्य ज्ञान और लेकर के आऊंगा जीके की क्लास।
अब ना सताएगा मैथ्स के सवालों का डर, क्योंकि सुबह साढ़े ग्यारह बजे मैथ्स की क्लास लेके आऊंगी मैं।
रीजनिंग के हर प्रॉब्लम का तोड़ बताऊंगा मैं दोपहर साढ़े बारह बजे।
अब इंग्लिश में आएंगे पूरे नंबर, क्योंकि मैं यानी कि अनन्या सिंह लेकर आ रही हूं आपके लिए SSC CGL 2022 के लिए मॉक टेस्ट हर दिन ओनली एट 3 PM।
तो आज ही क्लास अटेंड कीजिए, क्योंकि अब वक्त सोचने का नहीं बल्कि लाइव क्लास में आकर के प्रिपरेशन करने का और आगे बढ़ने का है और सरकारी नौकरी के अपने सपने को पूरा करने का है।
हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल and welcome to testbook dot com. मेरी ऑडियो वीडियो अच्छे से आ रही है ना, है ना? तो गाइज है ना, बाल तो मेरे नहीं है, बाल चले गए। चलिए दोस्तों, तो गाइज आज हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं current affairs के कुछ ऐसे टॉपिक जो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। और सुबह छः बजे हम लोग यहाँ पर उपस्थित है, सभी के सभी लोग यहाँ पर चीज़ों को सीखने वाले हैं और अच्छे से करने वाले हैं। और जो नामुमकिन सी चीज़ थी जीए में बहुत सारे लोगों के जो नंबर कम आ रहे थे, सबसे पहले तो उन सभी लोगों को बधाई है, क्योंकि एसएससी के बहुत सारे मॉक टेस्ट में यहाँ पर जो 400-500 बच्चे आते हैं उनके नंबर बढ़ना शुरू हो गए। बहुत सारे बच्चों के कमेंट आते थे, सर मेरे जीए में नंबर नहीं आते हैं, लेकिन हमारे जो नंबर है वो धीरे धीरे से जीए में बढ़ने शुरू हो गए, ठीक है ना। तो I hope so आप लोग जो है ये सिलसिले को जारी रखेंगे। और हम लोगों ने जो जनवरी के और फरवरी के current affairs पढ़ रखे, तो हमारे SSC CGL और CHSL और हमारा जो एनटीपीसी का एग्जाम आने वाला है या हमारा जो पुलिस के एग्जाम आने वाले हैं, डिफेंस के एग्जाम आने वाले हैं, उसमें दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च और अप्रैल यहाँ तक हमारे current affairs पूछे जाएंगे जो अप्रैल में हमारे एग्जाम होंगे। तो जल्दी से सभी लोग यहाँ पर आज जो जो हमारे इंपॉर्टेंट हेडलाइंस है, बहुत ही इंपॉर्टेंट आज के current affairs है, आपको एक एक बहुत ध्यान से सुनना है और उस पर अपने जो है वो प्रतिक्रिया व्यक्त करनी है। तो दोस्तों चलिए, तो आगे बढ़ने से पहले आज हम आपको बता देते हैं कि आज भी हमारा जो है वो हमारा testbook का जो बोल सकते हैं पास वाला जो अभियान है वो चल रहा है। और आपको अगर हम यहाँ पे बता दें कि हमारा जो पैक पास है <clears throat> पैक पास जो हमारा कूपन कोड है इसका इस्तेमाल करने पे आपको 399 वाला जो हमारा testbook पास है वो तीन सौ साठ रुपए में मिल जाएगा और साथ ही साथ आपको थार जीतने का मौका है, तो महिंद्रा थार जीतने का मौका है, याद रखिएगा हमारे इस कूपन कोड का इस्तेमाल करने के बाद। ठीक है, चलिए तो गाइज सबसे पहले तो ये लीडर बोर्ड है और हम चाहते हैं कि यहाँ पर आपका भी नाम हमारे साथ, अगली बार ये लीडर बोर्ड बड़ा होने वाला है, यहाँ पे जितने भी 500 बच्चे आते हैं उन सभी के साथ हम ये लीडर बोर्ड जो है वो शेयर करने वाले हैं और बहुत सारे बच्चे यहाँ पर हमारे अपना नाम दर्ज करने वाले हैं। तो गाइस शुरू किया जाए। चलिए गाइस तो शुरू करते हैं आज की हमारे current affairs को, लेकिन सबसे पहले यहाँ पर आपको एक क्वेश्चन का जवाब देना है। मौर्य वंश के सबसे शासक बनने से पहले हमारा जो अशोक है वो कहाँ के गवर्नर थे? उज्जैन के थे, दातिया के थे, इंदौर के थे या भोपाल के थे? जल्दी बताइए। यहाँ पे सर ने क्वेश्चन क्या पूछा है कि हमारे जो अशोक है वो मौर्य वंश के शासक बनने से पहले कहाँ के राजा थे? तो गाइस सिर्फ तेरह सेकंड में यहां पर उनचास प्रतिशत लोगों ने इस क्वेश्चन को स्किप किया है, एग्जाम में स्किप किया है, लेकिन यहां पर सही जवाब है उज्जैन, मतलब ऑप्शन नंबर ए जो है यहां पर सही जवाब है, याद रखिएगा हमारे उज्जैन के राजा थे हमारे अशोक। तो गाइस ऐसी ही हमारी पूरी की पूरी बुक है जो testbook के स्मार्ट बुक के नाम से जानी जाती है, चांद पब्लिकेशन की मदद से बनाया गया है। चलिए गाइस तो सबसे पहले हम लोग करते हैं रिवीजन। कुछ प्रश्न जो हमारे रिवीजन करने को बाकी रह गए थे, हाँ पांच दस क्वेश्चन है जो शनिवार को हमने पढ़े थे, उनका रिवीजन करते हैं, फिर हम लोग बात करेंगे आज के इंपॉर्टेंट हेडलाइंस की। तो सबसे पहले यहाँ पर आता है हमारा फरवरी 2022 में कृषि किसान कल्याण विभाग के संयुक्त सचिव के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? अभिनव शर्मा है, श्रीकांत नागापुल्ली है, गीता मितानन है या अजय सिंह राठौड़ है? तो यहाँ पर जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर सही उत्तर होना चाहिए हमारे यहाँ पर कृषि कल्याण विभाग के सचिव के रूप में फरवरी में जिनको अपॉइंट किया गया है गीता। यहाँ पर जितने लोग बोल रहे हैं सर ऑप्शन नंबर चंदन को लग रहा है ए होना चाहिए, लेकिन सही जवाब है हमारा option number C, Geeta Mitania is right answer. अगला क्वेश्चन यहाँ पे आता है कि उड़ान एक मज, एक मजदूर बच्चे की पुस्तक के लेखक कौन है? पंकज उदास है, मिथिलेश तिवारी है, सुदेश वाडेकर है, रूप कुमार राठौड़ है। तो जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर ये हमने पढ़ा था और ये बहुत इंपॉर्टेंट किताब हो जाती है। इस किताब को किसने लिखा है? इस किताब को लिखने का श्रेय जाता है मिथिलेश तिवारी जी को, उड़ान एक मजदूर बच्चे की। अगला क्वेश्चन क्या आता है यहाँ पर ईएसआईसी के कितने स्थापना वर्ष हो चुके हैं? साठ है, पैंसठ है, सत्तर है या पचहत्तर है? क्या होना चाहिए बच्चों यहाँ पे सही उत्तर? तो यहाँ पर जनता बोलेगी सर अगर आप ईएसआईसी की स्थापना दिवस की बात पूछेंगे तो 1952 में इसका स्थापना हुई थी और 70 वर्ष कंप्लीट हो चुके हैं, तो यहाँ पे 70 के ऊपर टिक करना है। आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन क्या है, यहाँ पर ministry of defence has signed a contract with the Bharat Electrical Limited for which type of tank. हमारे किस टैंक को बनाने के लिए हमारे बी, बी ई एल ने साइन किया है डिफेंस ऑफ मिनिस्ट्री के साथ। तो हमारे ऑप्शन क्या है, <clears throat> जनता बोले इसका सही जवाब होना चाहिए टी नाइनटीन भीष्मा टैंक जो थे उनके लिए टाई अप किया था हमारे भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए इज राइट आंसर. अगला क्वेश्चन देख लेते। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, 24 फरवरी 2022 के दिन नरेगा, नरेगा के लिए ओम्बड्सपर्सन ऐप को किसने लॉन्च किया है? गिरिराज सिंह है, नितिन गडकरी है, हमारे पीयूष गोयल है या हरदीप सिंह पुरी है। सर ने क्वेश्चन पूछा है कि नरेगा के लिए ओम्बड्समैन पर्सन ऐप को किसने लॉन्च किया है। तो जनता ने फिर से जवाब देना शुरू कर दिया कि सर सही उत्तर होना चाहिए हमारे देश के पंचायती राज मंत्री और रूरल अफेयर मिनिस्टर जिनका नाम क्या है हमारे गिरिराज सिंह है, उन, उनका जवाब बिल्कुल सही है, उन बच्चों को यहाँ पे नंबर मिलने वाला है। तो गाइज ये हमारे कुछ ऐसे आ, बोल सकते बातें थी जो हमने शनिवार को पढ़ी थी और यहाँ पे हमने रिवीजन कर लिया। तो जो बच्चों ने यहाँ पर आ, कल रिवीजन क्लास नहीं किया वो एक बार जाके देख लेंगे वीकली रिवीजन करने के लिए। तो गाइज आगे बढ़ने से पहले हम लोग हेडलाइंस में आज का जो बात है इंपॉर्टेंट क्या लिखी हुई है, जीत की उम्मीद रखने वाले लोग कभी बहाने नहीं बनाते कि सर आज मेरा अलार्म नहीं बचा, सर मुझे आज लिंक नहीं मिला, सर आज जो है वो मैं आ, ख्यालों में खो गया था, सर आज मेरी नींद कंप्लीट नहीं हुई। ये सारे बहाने जो है ना, ये जीत जो है वर्ड लिखा हुआ है ना, अंत में असली हंसी वही हंसेगा जो बहानों से दूर रहेगा। तो गाइज जुड़ जाते हैं सभी लोग और आज हम लोग शुरुआत करते हैं टॉप हेडलाइंस, वो जो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है और हमारे एग्जाम में पूछी जाने वाली है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको यह बता देता हूं कि आज जो है वो हमारा क्या है, तो 28 फरवरी है, नेशनल साइंस डे। आप सभी लोगों को पता होगा 28 फरवरी 1928 को हमारे सीवी रमन जी को रमन इफेक्ट के लिए नोबेल प्राइज मिला था। इसकी वजह से हम लोग यहाँ पर क्या मनाते हैं, साइंस डे मनाते हैं। तो रमन इफेक्ट को 28 फरवरी को इन्होंने क्या किया था, डिस्कवर किया था, नोबेल प्राइज मिला था और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट दिन, दिन है हम सभी लोगों के लिए नेशनल साइंस डे। मैंने आप लोगों को थीम बता दी है, लेकिन मैं अब नहीं बताऊंगा क्योंकि आज सभी बच्चों को नेशनल साइंस डे की जो थीम है वो कमेंट करनी है। दोस्तों हेडलाइंस शुरू की जाए, क्या सभी लोग तैयार हो गए हेडलाइंस के लिए? तो तैयार हो गए तो यहां पर आपको एसएससी हमारा जो मास्टर क्लास है एसएससी का 2:20 पर होता है ऐप पर, और आज का टॉपिक वापस से रिवर सिस्टम को ही हम लोग आगे पढ़ेंगे। तो रिवर सिस्टम हमारा टॉपिक है। मैं इंतजार कर रहा हूं कि वो सभी बच्चे आ जाए जिनका मैं लीडर बोर्ड पे नाम लिखने वाला हूं। तो रिवर सिस्टम यहां पर आज का हमारा टॉपिक है इसका। चलिए तो हेडलाइंस शुरू करते हैं। मैं इंतजार कर रहा हूं यार, 300 बच्चे आकर के हेडलाइंस मेरे साथ पढ़ते, मैं उनका इंतजार कर रहा हूं कि भैया कम से कम बच्चे आ ही जाए सारे के सारे। चलिए तो गाइस शुरू किया जाए भाई हेडलाइंस। एक बार कैसे शुरू करते हैं हम लोग, जय हिंद के साथ शुरू करते हैं ना भाई। सभी लोग यहाँ पर जितने भी बच्चे जल्दी से आ जाएंगे भाई हेडलाइन शुरू करने के लिए।
चलिए शुरू करते हैं। तो आज की सबसे पहली हेडलाइन है, चंद्रयान टू ने एक डिटेक्ट किया है सोलर प्रोटॉन इवेंट को, ये इसरो ने बताया है। चंद्रयान टू ने एक सोलर प्रोटॉन इवेंट को डिटेक्ट किया है जो कि एक बहुत खतरनाक रेडिएशन है हमारे कहां पर, हमारे अंतरिक्ष में। तो ये एक बहुत ही आ, खतरनाक सी न्यूज बोल सकते हैं कि हमारे अगर कोई भी अंतरिक्ष में जाता है तो इस रेडिएशन से उसका काफी ज्यादा नुकसान हो सकता है। तो मनुष्यों के लिए एक विकिरण जोखिम का पता लगाया है चंद्रयान टू ने अपने ऑर्बिट के पास। चलिए इसके ऊपर और डिटेल में बात करेंगे। महाराष्ट्र ने अपनी अपनी एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट पॉलिसी को लॉन्च कर दिया है। Government of Maharashtra launch its own agriculture export policy. तो भैया ये एग्जाम में डायरेक्ट पूछेगा किसने अपनी खुद की एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट पॉलिसी बनाई है, तो वो है हमारा महाराष्ट्र गवर्नमेंट। अगला क्वेश्चन क्या है, मीराबाई चानू हमारे ओलंपिक में मेडल लाने वाले सिल्वर, सिंगापुर वेट लिफ्टिंग में 55 किलो कैटेगरी में वो हमारे क्या लेकर के आई हैं, हमारे स्वर्ण पदक लेकर के आई हैं। तो मणिपुर की मीराबाई चानू फिर से एक पदक लेकर के आ गई हैं सिंगापुर वेट लिफ्टिंग इंटरनेशनल में स्वर्ण पदक। एग्जाम में पूछेगा कौन सी कैटेगरी में आती हैं ये, 55 किलोग्राम क्या करती हैं, वेट लिफ्टिंग करती हैं, ये कहां पर गोल्ड मेडल जीती हैं, सिंगापुर में। कर लोगे भैया। आगे चलते अगला क्वेश्चन क्या आ जाता है, एससी मतलब हमारे high commission of India Dhaka ने लॉन्च किया है किसका, यहां पर सुवर्णो जयंती छात्रवृत्ति वेबसाइट लॉन्च की है। यहां पर मतलब जो स्कॉलरशिप है बच्चों के लिए जिसका नाम रखा गया है सुवर्णो जयंती स्कॉलरशिप, किसने लॉन्च किया है, हमारे इंडियन हाई कमीशन ने ढाका में, बांग्लादेश में। एक वापस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहां पर क्वेश्चन क्या है, Ketanji Brown Jackson become the first black women nominated to Supreme Court. हमारे यहां पर supreme court, American supreme court में नाम क्या है, केतानी ब्राउन जैक्सन पहली ब्लैक वुमेन बनी है जिनको नॉमिनेट किया गया है हमारे किसके तौर पर, हमारे सुप्रीम कोर्ट में एज ए हमारे जज के तौर पर ये सेवा देने वाली है और पहली हमारी कैसी ब्लैक वुमेन है। तो केताजी ब्राउन का नाम हमको याद रखना है, एग्जाम में पूछा जाएगा। तो सुप्रीम कोर्ट में हमारे न्यायाधीश केताजी ब्राउन को हमारे जो बिडेन ने सुप्रीम कोर्ट में नामित किया है और ये सुप्रीम कोर्ट में हमारे सेवा देने वाली पहली अश्वेत महिला है, मतलब ब्लैक वुमेन है। यहां पर अगला क्वेश्चन आ जाता है, IIT Delhi startup launch world smallest wearable air purifier. हमारे यहां पर एयर को प्यूरिफाई करने वाला जिसको हमारे वियरेबल है, जिसको किसने बनाया है, आईआईटी दिल्ली ने बनाया हुआ है। तो यहां पर हम लोग इसके ऊपर बात करने वाले कि नैनो क्लीन है क्या चीज आखिर, पूरा डिटेल में देखेंगे। अगला क्वेश्चन यहां पर आता है, आईआईटी कानपुर, भैया दिल्ली के बाद आईआईटी कानपुर पीछे नहीं हटेगा। तो आईआईटी कानपुर ने डेवलप किया है biodegradable nano particle to protect crops, मतलब फसलों को बचाने के लिए नैनो पार्टिकल जो है वो यहां पर विकसित किया है हमारे आईआईटी कानपुर ने। अगला क्वेश्चन है, UEFA choose Paris as a Saint Peter Saint Petersburg replacement for the Champions League. तो हमारे यहाँ पर चैंपियंस लीग यूएफए का कहाँ पर हो रहा है? सेंट पीटर्सबर्ग की जगह पर, जो रसिया में था। आप सभी को पता होगा कि यहाँ पर जो बूमा बूम चल रहा है, जिसकी वजह से इसको कहाँ शिफ्ट कर दिया गया है? पेरिस में शिफ्ट कर दिया गया है। सभी को यह पता चल गया होगा भैया यहाँ पर यूरोपियन जो है सारे देश जो है वो एक साथ आ करके अलग अलग तरीके के प्रतिबंध लगा रहे हैं। उनमें से हमारा यूएफए चैंपियंस लीग भी है, जो रूस से अब हमारा कहां पर पेरिस में शिफ्ट कर दिया गया है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Infosys launch metaverse foundry to help client with emerging market. हमारे यहां पर भारत की दूसरी सबसे बड़ी आईटी कंपनी टीसीएस के बाद इंफोसिस लिमिटेड ने मेटावर्स फाउंड्री लॉन्च की है। तो मेटावर्स फाउंड्री किसने लॉन्च की है? इंफोसिस ने। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। फॉर्मर उड़ीसा सीएम जिनका नाम है हेमेंद्र नाथ बिस्वा पास अवे। हमारे हेमेंद्र नाथ बिस्वाल जो है उड़ीसा के जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं, इनका निधन हो गया है। गाइस इंपॉर्टेंट आ जाता है। हेमानंद बिस्वाल कहाँ के मुख्यमंत्री थे? तो याद रखना है उड़ीसा के मुख्यमंत्री थे। ये हमारे 1989 से 90 तक ये हमारे रहे। उसके बाद से 99 से लेकर के 2000 तक ये उड़ीसा के सीएम रहे। ठीक है भाई, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Ministry of education launches Bhasha certificate selfie campaign. यहां पर हमारे शिक्षा मंत्रालय ने भाषा सर्टिफिकेट जो है उसको यहां पर लॉन्च किया है। इसमें हमारे भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी अभियान से इसकी शुरुआत की गई थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। <coughs> अगला क्वेश्चन क्या है? C dot bags three award at the twelfth annual Agnes Graham Bell award. हमारे यहां पर अगर देखा जाए तो centre for development and telematics C dot जिसको हम लोग बोलते हैं, बारहवें वार्षिक एजिक ग्राम बेल अवार्ड में तीन पुरस्कार जीते। तो सी डॉट जो है हमारी एक centre of centre for development telematics technology है, जिसने इन्होंने हमारे एगिस ग्राहम बेल में तीन अवार्ड जीते। डिटेल में बात करने वाले आगे हम लोग। अगली हमारी हेडलाइन क्या आती है? Deepak Dhar become the first Indian to confirmed with the Boltzmann medal. तो ये बोल्ट्जमैन मेडल के नाम से हमारे जो दीपक धर साइंटिस्ट हैं उनको सम्मानित किया गया है। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि बोल्ट्जमैन कांस्टेंट भी आप लोगों के एग्जाम में पूछा गया है और यहां पर पूछा गया यह अवार्ड किसको दिया गया है, तो दीपक धर को यह अवार्ड दिया गया है। एग्जाम में आने वाला क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्या आता है हमारे पास। <coughs> तो आगे हम लोग इसको डिटेल में बात करने वाले जो भी हमने यहां तक पढ़ा है। तो बड़ा ही इंपॉर्टेंट था, चाहे वो हमारे अश्वेत महिला सुप्रीम कोर्ट में जिनको जो बाइडेन ने अपॉइंट किया है, दीपक धर से न्यूज हो, या हमारे आईआईटी दिल्ली और आईआईटी कानपुर से संबंधित हमारे इन्वेंशन हो, ये सारे के सारे हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए इनको डिटेल में हम लोग डिस्कस करते हैं और देखते हैं वो कौन से हमारे इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जो हमारे एग्जाम में बहुत ही महत्वपूर्ण है। साथ ही साथ कुछ स्टैटिक फैक्ट की भी हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो गाइस अगर आप रेडी हैं तो जल्दी से मुझे जय हिंद बोल करके बताएंगे कि सर हम बिल्कुल तैयार बैठे हुए हैं और यहाँ पे धमाका करने के लिए। तो यहाँ पर जनता जल्दी से जय हिंद करके बताएगी। तो सबसे पहले यहां पर हमारा क्वेश्चन आता है कि फरवरी 2022 में राष्ट्रीय ई गवर्नेंस डिवीजन के सीईओ किसको बनाया गया। सर ने क्वेश्चन क्या पूछा है, new CEO of national e governance division जन फरवरी 2022। अभिषेक सिंह है, ओम प्रकाश गुप्ता है, उदित सिंघल है या अरुण गोयल है। ये देखिए मैंने बड़ा सा क्वेश्चन मार्क लगा दिया, जल्दी से जवाब देना है जितने भी बच्चे हैं। <coughs> यहां पर जनता बोले सर सही जवाब होना चाहिए। जितने लोग बोल रहे हैं सर ये क्वेश्चन आने वाला है, इनको ध्यान से देखना है। नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन के जो सीईओ बने हैं वो अभिषेक सिंह है, जिनका अभिषेक किया गया है। अभिषेक सिंह का क्या किया गया, अभिषेक किया गया। क्या बनने बेटा ये नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन के हमारे नए सीईओ। गाइस अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो काफी स्मार्ट से लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि एकदम ऊर्जावान है, है ना। तो गाइस सरकार के वरिष्ठ आईएएस अधिकारी अभिषेक सिंह ने नए हमारे किसके ई गवर्नेंस डिवीजन के सीईओ के रूप में हमारे क्या पदोन्नत किए गए। 1995 बैच के ये कैडर है, तो ये आपको याद नहीं रखना है, ठीक है। लेकिन फिर भी अगर आप डिटेल में जानना चाहते हो तो ये भी हमने यहाँ पे अटैच कर दिया है। ये अधिकारी डिजिटल इंडिया कॉर्पोरेशन के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के भी पद को संभालते रहेंगे। तो गाइज ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये आने वाला क्वेश्चन है। गाइज एक बार मैंने देखा था 2017 में जब हमारे यहाँ पर नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल बनाया गया था, आदर्श गोयल उसके चेयरमैन बनाए गए थे। और गाइज उस साल के पांच एग्जाम में वो क्वेश्चन पूछा गया था, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के चेयरमैन कौन से हैं। बैंक, एसएससी, रेलवे सबने पूछा था। गाइज ये भी बहुत इंपॉर्टेंट संस्थान है। नाम क्या बेटा, फिर से एक बार देखेंगे, national e governance division NED के सीईओ कौन बनाया गया है। कितने लोग ठोक के आने वाले, जरा बताओ सर, हम तो करके आने वाले। जल्दी से हाथ खड़ा करेंगे, सर हम बना के आएंगे ये क्वेश्चन, जल्दी से या, याद कर लेना। अभिषेक सिंह, याद हो गया भाई, यहीं पे याद करना है यार, ये नहीं बोलूंगा कि बाद में मैं रिवीजन कराऊंगा तो तुमको याद करना है, यहीं पे याद करना है। जितनी बार आएगा उतनी बार ठोकेंगे, जहां पर आएगा वहां पर इसको ठोक के जाएंगे। चलिए आगे चलते अगली क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्या आता है, अगला क्वेश्चन यहाँ पे आता है कि हमारे यहाँ पर a large area soft x-ray spectrometer को हमारे ऑब्जर्व किया है चंद्रयान, मंगलयान, शुक्रयान या हमारे आदित्ययान, किसने ऑब्जर्व किया है जो हमारे ह्यूमन बीइंग के लिए बड़ी खतरनाक सी वेव है। जनता यहां पर जवाब देना शुरू कर दिए कि सर सही उत्तर होना चाहिए हमारे यहां पर एक चंद्रमा के ऑर्बिट में स्थापित जो यान है उसने एक सौर प्रोटॉन घटना का पता लगाया है जो इंसान के लिए बड़ी खतरनाक है। जनता यहां पर बोले सर चंद्रयान टू होना चाहिए। गाइस वहां पे चंद्रयान टू होना चाहिए, मिसप्रिंट है, जिसने यह पता लगाया है कि हमारे चंद्रमा के चारों तरफ एक ऐसी रेडिएशन है जो हमारे इंसानों के लिए बड़ी खतरनाक है।
ठीक है, तो चंद्रयान टू ऑर्बिट पर एक पेलोड एक बड़े क्षेत्र में एक्सरेज स्पेक्ट्रोमीटर के द्वारा सोलर प्रोटॉन घटनाओं का पता लगाया गया है, जो अंतरिक्ष में मनुष्यों के लिए काफी जोखिम है। मतलब अगर अंतरिक्ष में जाओगे तो निपट सकते हो। ये चंद्रयान सेकंड केस हमारे से पता चला हुआ है। तो गाइज ये यहां पर हमें बात याद रखनी है। अगला क्वेश्चन यहां पर आता है, भारतीय वायुसेना ने यूक्रेन में संकट, सभी को पता है यूक्रेन में किस तरीके से संकट उत्पन्न हुआ है, इसको देखते हुए मार्च 2022 में किस देश के साथ बहुपक्षीय हवाई अभ्यास कोबरा वॉरियर को अपने लड़ाकू जेट में तैनाती देने से मना कर दिया है। तो यहां पर हमने देखा कि यूक्रेन के साथ जो हमारा बूमा बूम चल रहा है रसिया का, तो हमारा एक एक्सरसाइज होना था कोबरा वॉरियर, शायद आप लोगों को मैंने याद कराया था, तो वो अब कहां पर नहीं होगा, अब नहीं होने वाला ये। तो यहां पर जनता बोले सर यूके होना चाहिए, यूके यूके यूके, तो मुझे यहां पर यूके बिल्कुल सही लग रहा है। कोबरा वॉरियर जो है यूके के साथ होना था, पोस्टपोन्ड कर दिया गया है, ये जो हमारा बूमा बूम चल रहा है। तो गाइज यहां पर देखेंगे ये यूक्रेन है, सभी को पता है ये रसिया है। अब भाई साहब रसिया ने जो है सबसे पहले यहां से <laughs> हमारे एयर अटैक के लिए ये जगह को चुना जिसका नाम है बेलारूस। बेलारूस की कैपिटल है मिन्स्क। भाई साहब यहां पर इसने जो है अपने सबसे पहले एयरफोर्स के जो है यहां पर हमारे विमान को तैनात किए और ये एक महीने से पूरी तैयारी कर रहा था। अब भाई साहब ये ईस्टर्न यूक्रेन है जिसको इसने अलग कर दिया था, ईस्टर्न यूक्रेन को और क्रीमिया को इसने यूक्रेन से पहले अलग कर दिया था। तो यहां पर हमारे जो है रसिया ने अपने टैंक को भेजा, पंद्रह दिन से पूरी तैयारी पे था। यूक्रेन क्या सोच रहा था कि रसिया जो है हमारे ऊपर अटैक कर रहा है, हमारे ऊपर तो ये बाप लोगों का हाथ है, मेरा कुछ नहीं हो पाएगा, है ना। यूक्रेन आएगा तो ये हमारे जो यूरोपियन यूनियंस हैं, जो हमारे नाटो के देश हैं, ये सब मेरे को प्रोटेक्ट करेंगे। लेकिन भाई सभी को पता है कि भैया ये रसिया को छेड़छाड़ करना मतलब सोते हुए सांप के पैर पर पूंछ रखना। और व्लादिमीर पुतिन जो है वो जब ऐसे देखते हैं ना तो समझ जाना बड़ा खतरनाक आदमी है। तो उन्होंने क्या कहा, बेटा देखो, उन्होंने ये बोला कि तुम पहले हमारे यूएसएसआर के हिस्सा हुआ करते थे, मतलब तुम हमारे बेटे हो। और उसने ये बात बताई कि बाप बाप होता है और बेटा बेटा होता है, है ना, बाप बाप होता है और बेटा बेटा होता है। और ये बात सुन करके हमारे नीचे एक देश है जिसको हम लोग इंडिया बोलते हैं, उसके ऊपर भी एक छोटा सा देश है, उसको भी ये बात समझ जानी चाहिए कि कितना भी उछल लो, जिस दिन दिमाग खराब होगा पापा का तो बेटा उड़ा उड़ा के मारेंगे। तो यूक्रेन को ये बात समझ में आनी चाहिए कि भैया कि हमको अपने संबंध अपने पड़ोसियों से अच्छे बना के रखने चाहिए, इनका भरोसा नहीं है, कभी भी धोखा दे सकते हैं। समझ रहे हो कि नहीं? तो यार ये थी हमारे लिए एक बहुत बड़ी सबक कि दूसरे के दम पर नहीं उछलना चाहिए, उछलना है तो अपने में दम होनी चाहिए, क्योंकि जिसमें है दम वही है बाजीराव सिंघम। तो सिंघम कौन बना बैठा है? रसिया। तो यही हम इनको बोलना चाहते हैं भैया, जिसके दम पर, यह नीचे दिख नहीं रहा है मैप में, है ना, उनको हम बोलना चाहते हैं कि जिसके दम पर आप उछल रहे उछलिए मत, भारत के साथ अच्छे समझौते रखिए। चलिए और बात करते हैं यूक्रेन के ऊपर। तो यूक्रेन की कैपिटल कीव है, सभी को पता है, और हमने यहां पर देखा है कि ये रसिया ने ये वाला जो आपको ये दिख रहा है ना, रसिया ने इस भाग को निपटा लिया। ये आपको ये मैप में अच्छे से दिख रहा होगा कि under the pro Russian separation control, Russia ने इस भाग को हथिया लिया है। यहां पर पहले से रसिया का कंट्रोल है। अब यहीं से जो धमाके हो रहे हैं ना कीव के ऊपर, बेलारूस में यहां पे एयर अटैक कर रहा है, यहां से टैंक धीरे धीरे हम कब्जा कर लिए। तो कोलेट्रल डैमेज दोनों तरफ से हो रहा है, दोनों तरफ से बम्बार्डिंग हो रही है, लेकिन यूक्रेन की स्थिति खराब है। अब हो क्या रहा है, तो यहां पर <laughs> अमेरिका बोल रहा है कि हमने यूक्रेन को, भैया यूक्रेन को लग रहा था कि सपोर्ट मिलेगा, तो सपोर्ट क्या मिला है, रसिया के ऊपर पाबंदी लगा दी हमारे फाइनेंशियल इकोनॉमिकल, यहां पर यूफे जो होना था वो हटा दिया। अरे भैया हमको आर्मी चाहिए, यूक्रेन वाले चिल्ला रहे हमको आर्मी चाहिए, लेकिन आर्मी वार्मी नहीं मिल रही है इनको, खाली जो है वो मिल रहा है दिलासा, ठीक है। अब गाइज यहां पे अगर आप लोग देखेंगे ध्यान से तो हमारे इंडिया के बहुत सारे लोग यहां पर थे। अब यहां पर हमारे इंडिया के जो फंसे स्टूडेंट थे या इंडिया के जो लोग थे उनको कैसे निकाला जाए, क्योंकि यहां पर तो अब हमारे एरोप्लेन जा नहीं पाएंगे। तो हमारे भारतीय गवर्नमेंट ने एक ऑपरेशन चलाया जिसको बोलते हैं मिशन गंगा। अब मिशन गंगा के तहत यूक्रेन के जितने भी हमारे भारतीय थे उनको रोमानिया है ना पहले लेकर के आएंगे और रोमानिया और पोलैंड से यहां से हम इंडिया में लेकर के आएंगे। तो इस मिशन का नाम रखा गया मिशन गंगा, जिसमें यूक्रेन में फंसे हुए भारतीयों को बाहर निकालना। पहले उनको या तो हमारे रोमानिया में लेके आया जा रहा है या पोलैंड में। आपको दिख रहा होगा यहां से हमारे जो एयरक्राफ्ट जो होंगे वो इनको पिक करेंगे और लेकर के हमारे इंडिया में आ जाएंगे। तो भैया ये हमारे हिंदुस्तान की पॉलिसी है, ठीक है। अब चलिए एक बात बताइए, हमारी जो इंटरनेशनल पॉलिसी है वो इंडियन पॉलिटी के कौन से हमारे आर्टिकल में पढ़ने को मिलेगा, हमारे कौन से आर्टिकल में आप इंडियन पॉलिटी के इंटरनेशनल पॉलिसी को पढ़ेंगे? देखिए सबसे पहले जवाब कौन देता है। <laughs> तो यहां पर जनता बोला है सर हमारे यहां पर जो इंटरनेशनल पॉलिसी है वो हमारे पार्ट नंबर फोर में, पार्ट नंबर फोर में डीपीएसपी राज्यों के नीति निदेशक तत्व में हमारे आर्टिकल नंबर 51 में पढ़ने को मिलेगा, इक्यावन नंबर में, ठीक है ना, याद रखिएगा आर्टिकल नंबर 51 में, ठीक है। इसी में संशोधन किया गया और 51 ए बनाया गया जिसमें हम लोग फंडामेंटल ड्यूटीज के बारे में पढ़ते हैं। भैया समझ में आ गया, यूक्रेन का मैप दिख रहा है, बेलारूस, पोलैंड, रोमानिया इसके आसपास में, रसिया इस तरीके से कनेक्टेड है, और ये क्रीमिया को इसने पहले अलग कर दिया था, ईस्टर्न यूक्रेन को अलग करके इसने अलग देश बना दिया है, अब धीरे धीरे से यूक्रेन के ऊपर कब्जा कर रहा है। ये थी कहानी यूक्रेन की और ये थे हमारे पड़ोसी देश, ये थी मिशन गंगा। अरे भैया समझ में आया कि नहीं आया? अरे आ गया तो यार 500 लोग हो नहीं जाते क्या? चलिए आगे और बात करते हैं, मुझे लगता है कि आगे आप लोग इस चीज को अच्छे से और समझने वाले हैं। मैंने यहाँ पे पूरी बातें आपको यहाँ पे बता दी हैं। अब अब बताना कि वो कौन सा ऐसा राज्य है जिसने अपनी खुद की एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट पॉलिसी की शुरुआत कर दी है। सर ने क्वेश्चन क्या पूछा है? <coughs> यहाँ पे राकेश कुमार बोले सर हिंदी में बता दिया करो। यार मैं हिंदी, मैं तो शुद्ध हिंदी में बोलता हूं यार, शुद्ध एकदम खांटी हिंदी बोलता हूं।
तो यहां पर जनता बोले सर अभी हमने डिस्कस किया था कि किस राज्य ने अपनी कृषि नीति की शुरुआत की है, उसका नाम यहां पे अगर देखेंगे तो मैं महाराष्ट्र की तरफ जाऊंगा। जितने लोग यहां पर महाराष्ट्र बोले बच्चे, उन बच्चों को नंबर मिलने वाला है। तो महाराष्ट्र में हमारे सबसे पहले 25 फरवरी 2022 को राज्य कृषि नीति की शुरुआत की गई, राज्य कृषि नीति की शुरुआत की गई है। 21 कृषि वस्तुओं के निर्यात को बढ़ावा दिया जाएगा, जो हमारे हमारे अलग 21 एग्रीकल्चर प्रोडक्ट है उनके निर्यात को कैसे बढ़ावा दिया जाएगा, इसके ऊपर ध्यान केंद्रित किया जा रहा है। गाइज महाराष्ट्र के ऊपर अगर हम लोग बात करें तो ये हमारे सीरियल फ्रूट्स को उगाने में दूसरे नंबर पे, मोटे अनाज को उगाने में यह दूसरे नंबर पे आता है। याद रखिएगा मोटे अनाज का मतलब ज्वार बाजरा, इनकी मैं बात कर रहा हूं। दोस्तों अगर हम यहां पर बात करें तो महाराष्ट्र में हमारी जो मिट्टी पाई जाती है, सॉइल पाई जाती है, उसको हम लोग बोलते हैं रेंगुर सॉइल। बेटा क्या बोलते हैं? रेंगुर सॉइल इसको हम लोग बोलते हैं, या हिंदी में इसको हम लोग बोलते हैं काली मिट्टी, ब्लैक सॉइल। ठीक है, काली मिट्टी के नाम से इसको जाना जाता है। गाइस इसका जो निर्माण है वो लावा से हुआ। लावा का मतलब ज्वालामुखी का जो विस्फोट होता है उसके बाद जो निकलता है लावा, इसको बोलते हैं। गाइस इसी को हम लोग अपने आप इसमें दरार पड़ जाती है, इसको सेल्फ प्लाउड मतलब अपने आप जुती हुई मिट्टी के नाम से जानते हैं। गाइस ये मिट्टी जो है ये सबसे बेस्ट होती है कॉटन कल्टीवेशन के लिए, कपास उगाने के लिए सबसे बेस्ट होती है। साथ ही साथ यहां पर आपको कई सारे फ्रूट्स भी उगते हुए दिखाई देंगे। फ्रूट्स की हिंदी होती है फल, फल यहां पर उगते हुए दिखाई देंगे। जैसे कि नासिक में सबसे ज्यादा क्या होते हैं, नासिक में सबसे ज्यादा क्या होते हैं, अभी तुमको कमेंट करके बताना है। नासिक में सबसे ज्यादा क्या होते हैं? <laughs> यहां पर जनता बोलेगी सर नासिक में सबसे ज्यादा होते हैं अंगूर। अंगूर यहां पर सबसे ज्यादा आपको देखने को मिलेंगे पूरे इंडिया के नासिक में, इसीलिए इसको हम लोग ग्रेप सिटी के नाम से या वाइन सिटी के नाम से बोलते हैं, जानते हैं। गाइस हम लोग बोलते हैं ना अंगूर की बेटी को कहते हैं शराब, है ना, अंगूर की बेटी को कहते हैं शराब, तो इसीलिए इसको वाइन सिटी भी बोलते हैं नासिक को। अरे भाई समझे कि नहीं समझे, है ना। और हम अगर देखेंगे तो हमारा जो है वो सबसे ज्यादा ऑरेंज तुमको पता ही होगा, ऑरेंज सबसे ज्यादा कहां पर होता है, तो नागपुर में सबसे ज्यादा ऑरेंजेस होते हैं। नितिन गडकरी साहब का कॉन्स्टिट्यूएंसी है। अरे भाई समझे कि नहीं समझे, अरे बोल ही नहीं रहे तुम लोग, शांति से पढ़ रहे हो। आजकल तुम लोग बड़े शांत हो गए, कोई शोर ही नहीं मचाता है, है ना। हम बोल तो रहे कि हाँ ऐसा शोर मचना चाहिए ना, सुबेरे सुबेरे एकदम हल्ला मचा, तो पापा कहे मम्मी के पागल हो गया क्या, क्या कर रहा है। चलिए आगे की तरफ चलते हैं। यहां पर हम लोग नेशनल पार्क याद कर लेते हैं, ये कौन कौन से नेशनल पार्क है, मेरे पीछे पीछे बोलना है। सबसे पहले आता है गुंगामल नेशनल पार्क, अमरावती में आपको देखने को मिलेगा। ये कहां पर है बाबू? महाराष्ट्र में। उसके बाद से तडोबा नेशनल पार्क कहां पे है? तडोबा नेशनल पार्क भी महाराष्ट्र में है। उसके बाद से संजय गांधी, ये संजय नहीं है, संजय गांधी मुंबई महाराष्ट्र आपके बोरीवली में देखने को मिलेगा। उसके बाद से चंदौली नेशनल पार्क कहां पे है? हमारे महाराष्ट्र में। अब देखो पेंच नेशनल पार्क आपको देख रहा होगा, तो पेंच का जो कुछ भाग है वो हमारे कहां पर, एमपी में है, और उसका कुछ भाग 30% भाग महाराष्ट्र में है। तो इसके मुख्य नेशनल पार्क है गुंगामल, संजय गांधी, चंदौली है, है ना, तडोबा है, देन उसके ऐसे नावे गांव है। ये हमको याद रखना है, एग्जाम में पूछे जाने वाले प्रश्न है, बहुत महत्वपूर्ण है। ठीक है, आगे हम लोग इसके ऊपर और बात कर लेते हैं। यहाँ पर जिलों की संख्या है 36। कितने जिले हैं बेटा? 36 जिले हैं। लोकसभा की सीटें हैं यहाँ पर चाल अड़तालीस और राज्यसभा की सीटें हैं 19। कितनी सीटें हैं? 19 यहाँ पे। अब गाइज यहाँ पर रिवर सिस्टम का तो पूरा का पूरा जमखड़ा लगा हुआ है। सबसे पहले अगर हम लोग महाराष्ट्र में रिवर सिस्टम की बात करें तो यहाँ पर निकलती है कृष्णा रिवर। हमारे एसएससी एमटीएस में पूछा था कृष्णा रिवर की लंबाई कितनी है, तो इसकी लंबाई है हमारी 1400 किलोमीटर। ये महाराष्ट्र में बेटा एक जगह जिसका नाम है महाबलेश्वर, महाबलेश्वर की पहाड़ियों से निकलती है कौन सी नदी? कृष्णा नदी। दूसरी अगर हम लोग बात करें जिसको हम लोग साउथ गंगा के नाम से जानते हैं, उसका नाम है गोदावरी रिवर। क्या नाम है? गोदावरी रिवर को हम लोग साउथ गंगा के नाम से जानते हैं। 1465 किलोमीटर है। ये बेटा नासिक की त्र्यंबकेश्वर से निकलती है। हमारे CHSL में पूछा गया था कि हमारा जो है वो कौन सा एक शहर था, सोलापुर था या कोई ऐसा शहर दिया हुआ था, याद नहीं आ रहा है। तो महाराष्ट्र का एक शहर का नाम था, वो कौन सी नदी के किनारे है? सोलापुर था या तुम्हारा ऐसे ही कोई शहर का नाम था? ये SSC CHSL 2021 का क्वेश्चन है। ठीक है बेटा, तो याद करना बहुत जरूरी हो जाएगा, एग्जाम में प्रश्न पूछेगा। अच्छा एक बात बताइए, हमारे कृष्णा नदी के ऊपर एक डैम बना हुआ है, उसका नाम बताइए जो सबसे बड़ा डैम है। तो कृष्णा नदी के ऊपर जो सबसे बड़ा डैम बना हुआ है वो है हमारा कौन सा? वो है नागार्जुन सागर डैम, जो कि हमको हाँ <clears throat> कृष्णा नदी के ऊपर देखने को मिलेगा। चलिए आगे चलते अगला क्वेश्चन बनाते हैं। 25 फरवरी को सिंगापुर इंटरनेशनल में 55 किलोग्राम कैटेगरी ने किसमें वेट लिफ्टिंग का स्वर्ण पदक जीता है? मीराबाई चौनी चानू है, स्वाति सिंह है, कुंजा रानी है या कर्णम मलेश्वरी है? बेटा क्वेश्चन बहुत आसान है, एकदम हलवा क्वेश्चन है, खाओ जल्दी से। इन्होंने ही टोक्यो ओलंपिक में भी सिल्वर मेडल ठोका था। सिंगापुर इंटरनेशनल वाइट हमारे जो वेट लिफ्टिंग है उनमें क्या जीता था? उसमें इन्होंने जीता है हमारा गोल्ड मेडल। तो यहां पर जनता ने ठोकना शुरू कर दिया। सर सही जवाब होना चाहिए मीराबाई चानू। क्या होना चाहिए? Mirabai Chanu is right answer. जितने लोग मीराबाई चानू बोल रहे हैं एकदम सही जवाब है। गाइस ये रहने कहां की वाली है? तो ये हमारे मणिपुर की रहने वाली है। <coughs> मणिपुर की रहने वाली है और इन्होंने पचपन पचपन जो हमारा किलो का कैटेगरी है उनके साथ फोटो खींच लो यार। बाल नहीं है मेरे, चलेगा ना यार, बाल जो है वो हमारे ग्रैंडफादर एक्सपायर हो गए थे तो हमें अपने बाल हटवाने पड़े थे, है ना, तो ये हमारी परंपरा है, तो कोई बात नहीं यार, ऐसे ही स्मार्ट लगते यार, क्यों ऐसे स्मार्ट नहीं लगते जुबेर? सच बताना यार, दिल की बात बताना। तो यहाँ पर इनके साथ आप हमारी फोटो ले सकते हैं, बहुत ही सम्माननीय है, हम सभी के लिए एक बहुत बड़ी मिसाल है। बहुत ज्यादा देखो, अगर हम इनके बारे में जब हमने मैंने पढ़ा तो इनके इन्होंने अपने इंटरव्यू में कहा कि बहुत संघर्षों से जीवन इनका गुजरा। इन्होंने अपने इन्होंने जो है अगर अभी की बात करेंगे इतने सफल होने के बावजूद तो इनका जीवन चार बजे शुरू होता है और क्या क्या ये खाते हैं सब कुछ एक ब्यौरे में इन्होंने बताया। और इनसे कहा गया कि भैया जो सिल्वर मेडल आपने जीत लिया है, अब आप आगे आपकी सबसे पहले चॉइस क्या है? तो इन्होंने बोला कि भैया मैं पिज्जा सबसे पहले खाऊंगी, पिज्जा मैं सबसे पहले खाऊंगी। तो डोमिनोज ने क्या कहा, इसी में चौका मार दो। उन्होंने क्या कहा कि मीराबाई चानू जो है इनको हम जिंदगी भर जो है वो पिज्जा खिलाएंगे, जिंदगी भर पिज्जा खिलाएंगे फ्री में, पिज्जा खिलाएंगे फ्री में। तो यहां पर समझ रहे हो कि नहीं, लेकिन ये खाएंगी नहीं क्योंकि इनको ऐसे मेडल ही लेकर आना, जैसे सिंगापुर में ये मेडल लेकर के आई थी, शायद आपको ये पता होगा। तो भैया देखिए यहाँ पर टोक्यो ओलंपिक में इन्होंने जो है सिल्वर मेडल जीता था, सिंगापुर इंटरनेशनल में हमारा गोल्ड मेडल जीता हुआ है, याद रखिएगा। तो नए भार में इन्होंने कितने, चानू ने एक सौ इक्यावन किलोग्राम जो है इन्होंने उठाया हुआ है, याद रखिएगा। 86 किलोग्राम को क्लीन एंड जर्क और 105 किलोग्राम को उठा करके गोल्ड मेडल जीत लिया है, 191 किलोग्राम, समझ रहे हो भाई साहब, छियासी किलो, समझ रहे हो ए बाबू, छियासी किलो, लड़कियों देख लो, हैं क्या बोल रहा है लड़का। हैप्पी बर्थ हैप्पी बर्थडे किसका, वर्षिका का बर्थडे है क्या, पार्टी तुम लोग कर रहे हो? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, फरवरी 2022 में भारत के उच्चायोग ने किस शहर में औपचारिक रूप से सुवर्णो जयंती छात्रवृत्ति की वेबसाइट को लॉन्च किया? मुझे लगता है तुम लोग नहीं कर पाओगे, मुझे लगता है क्वेश्चन नहीं बना पाओगे। किस शहर में शुरुआत की है? काठमांडू है, माले है, थिम्पू है, ढाका है, क्या होना चाहिए यार? कुछ दस बच्चों की कमी है यार पांच सौ में होने में, सेंचुरी से यार दस रन हम लोग कम है, क्या दस रन हम लोग नहीं बना पाएंगे क्या? क्यों बच्चों, जितने भी नए बच्चे हैं दस रन सिर्फ बनाने, सेंचुरी हो जाएगी और कुछ नहीं है, उसके बाद से हम लोग पटाखे छोड़ेंगे। तो यहां पर जनता बोले सर हमारे उच्चायुक्त ने ये हमारे ढाका में बांग्लादेश की कैपिटल में शुरू किया हुआ है। जितने लोग ढाका बोले उनका जवाब बिल्कुल सही है। भैया देखो बांग्लादेश यहां पर देश है जहां पर हमने ये सुवर्णो राय छात्रवृत्ति योजना की शुरुआत की है, जिसको पीएम मोदी जो है इस यात्रा के दौरान इसकी शुरुआत करेंगे। 25 से 26 मार्च को ये गए हुए थे, वहां पर इन्होंने ये बोला था कि हम सुवर्णो जो छात्रवृत्ति योजना है उसकी शुरुआत करने वाले हैं और इसकी वेबसाइट औपचारिक तौर पर 24 फरवरी को लॉन्च कर दी गई है, जिसमें हमारे कई सारे बांग्लादेश के जो एजुकेशन और प्रोफेशनलिस्ट स्टूडेंट हैं उनको स्कॉलरशिप देगा, हिंदुस्तान की तरफ से दिया जाएगा। गाइस बांग्लादेश की अगर हम लोग बात करें तो ये हमारा कुछ इस तरीके से सबसे ज्यादा बाउंड्री शेयर करता है, पूरे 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 हमारे जितने भी पड़ोसी देश है सबसे ज्यादा जो बाउंड्री शेयर कर रहा है वो बांग्लादेश ही है, समझ रहे हो कि नहीं? सबसे ज्यादा बाउंड्री यही शेयर करता है। गाइस पिछले साल के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है कि हमारा बांग्लादेश कब आजाद हुआ था, तो 1971 में बांग्लादेश को हमने आजादी दिलाई थी अपने पड़ोसी देश पाकिस्तान से। पाकिस्तान का पहले हिस्सा यहां पर भी था। गाइज यहां के जो हमारे पीएम साहिबा हैं उनका नाम सभी बच्चों को एक साथ कमेंट करके बताना है। उनका नाम केवल हमें सरनेम जानना है, हमको आगे वाला नेम मत बताइए, सबको सरनेम कमेंट करके बताना है। जरा हम यहाँ पे पढ़ते हैं। प्रशांत बोला सर चार हजार छियानवे किलोमीटर इनकी लाइन हमारे साथ कनेक्ट होती है, यहाँ की जो करेंसी है वो टका है। बहुत बढ़िया, यहाँ पर जनता बहुत सारी जानकारी दे रही है। यहाँ के पीएम साहब का नाम आप सभी को बताना है, तो यहाँ पर जनता ने पीएम साहब का नाम बताना, सभी को सिर्फ सरनेम बताना है। अच्छा <coughs> इस तो एक बोला सर 1971, बहुत बढ़िया, गुड मॉर्निंग प्रदीप। तो यहाँ पर <coughs> Sheikh Hasina, Sheikh Hasina, Hasina, Sheikh Hasina is right answer. चलो आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। तो कबड्डी यहाँ का राष्ट्रीय खेल है, याद रखना राष्ट्रीय खेल क्या है, कबड्डी, समझ रहे हो कि नहीं। चलिए आगे की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सभी लोग इस क्वेश्चन को बहुत ध्यान से सुनेंगे। Who has become the first black woman to elect to serve the America Supreme Court? American Supreme Court को सर्व करने वाली पहली हमारी अश्वेत महिला कौन है? अश्वेत महिला कौन है? क्वेश्चन का जवाब देना आपको। जे मिचल चिट्स है, लियोनंड्रा कुंजन है, केतनजी ब्राउन है या एमी क्रोन बेरेनेट है। जल्दी से जवाब देना है बेटा यहां पर जितने लोग हैं। तो जनता ने फिर से जवाब देना शुरू कर दिया, सर सही उत्तर होना चाहिए। बहुत बढ़िया, जिन लोगों ने हेडलाइंस पढ़ी उनको जवाब पता है। सुदीप इसका सही जवाब क्या होना चाहिए? तो यहां पर केतनी ब्राउन जैक्सन जितने लोग बोल रहे हैं उनका जवाब बिल्कुल सही है। याद करते नाम, इसको नाम याद कर लेते। केजनी ब्राउन जैक्सन, देखो देखो यही तो खास बात है क्लास की, यही खास बात है कि हमको इतनी सारे डेटा को याद करना है और मैं तुम्हारे दिमाग में इसको ठोकने की कोशिश करता हूं कि ये कोने में जाकर कैसे पड़ा रहे। तो यहां पर सही जवाब क्या हो जाएगा? केजनी ब्राउन जैक्सन, ये हमारे पूरे हमारे अमेरिका की पहली ब्लैक वुमेन है जो सुप्रीम कोर्ट में अपनी सेवाएं देने वाली हैं। देखिए काफी मुस्कुराता हुआ चेहरा है और हंसना जो है ना वो हमारे लगभग नौ सौ तिरासी बीमारियों को दूर कर देता है। गाइस दो चीजें जो है ना बहुत हमारे लाइफ में जरूरी है, हंसना, मुस्कुराना और खुशियां बिखेरना। बड़ा कठिन काम होता है, लेकिन जो हंसता है मुस्कुराता है वो बड़े से बड़े भवबाधा को पार कर जाता है। तो दोस्तों यहां पर अगर देखेंगे तो अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने संघीय अपील अदालत के न्यायाधीश केतनजी ब्राउन जैक्सन को अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट में नामित किया है। ये पहली अश्वेत महिला है जिन्हें कोर्ट में कोर्ट में सेवा देने के लिए चुना गया है और ये कोर्ट में सेवा देने वाली सिक्स नंबर की ओवरऑल है, लेकिन ब्लैक वुमेन में अगर हम लोग देखेंगे तो ये पहले नंबर पे है। ये 2013 में संघीय न्यायालय का हिस्सा बनी थी, ठीक है, और उसके बाद से अब इनको सुप्रीम कोर्ट में जाने का मौका मिला है। तो बहुत बहुत ढेर सारी बधाइयां इनको। नाम क्या है, एक बार फिर से नाम देखेंगे, इनका नाम है केतानजी ब्राउन जैक्सन। अच्छा दोस्तों अब आपको बताना है कि हमारे सुप्रीम कोर्ट में, हमारे इंडिया के सुप्रीम कोर्ट में कौन है पहली महिला, फर्स्ट महिला कौन थी हमारे सुप्रीम कोर्ट में? देखते हैं कौन सबसे पहले सही जवाब देने वाला है। मैंने कराया हुआ है, अब गलत नहीं होना चाहिए, अब गलत नहीं होना चाहिए। जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है, सर ये सिक्स नंबर की ओवरऑल है लेकिन ब्लैक वुमेन में पहले नंबर पे। तो हमारे इंडिया में सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट में जाने वाली थी, उनका नाम था फातिमा बीबी।
फातिमा बीबी। अच्छा एक बात बताइए, हम हम पाकिस्तान में भी बता देते, पाकिस्तान वाले भी हमारे लड़के बता लेंगे कि नहीं बताएंगे? पाकिस्तान की पहली महिला जो कि जनवरी में अपॉइंट हुई है, देखते कितने लोग उनके बारे में जानते हैं कि नहीं जानते हैं। सभी बच्चों को जवाब देना है, पाकिस्तान की पहली महिला कौन थी? <coughs> आयशा मलिक, बहुत बढ़िया भैया, तुम लोगों को तो सब आता है यार, तुम लोग तो गर्दा उड़ा दिए। <coughs> आयशा मलिक भैया लो, ये भी बता दिए लड़के, हमें नहीं लग रहा था बता पाएंगे यार, ये हमको लग ही नहीं रहा था बता पाएंगे, ये भी जानते जनता। आगे बढ़ते अगला क्वेश्चन बनाते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, <coughs> चार सौवीं जयंती के शुभारंभ किसका गया? राष्ट्रपति ने 25 जनवरी 25 फरवरी को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने चार सौवीं जयंती का शुभारंभ किया। किसकी? बाघ हजारिका है, लचित बोरफुकनान है, जयमोती कवानके है, या हमारे मोमाली तुमली बारबोरुआ है। जनता क्या बोलेगी? जनता बोलेगी सर सही उत्तर होना चाहिए। बिल्कुल तुम लोग एकदम सही पकड़ रहे हो, यहाँ पे सही जवाब है हमारे लचिता बोरफाकुना, इनकी चार सौवीं जयंती है। ये देखिए <clears throat> ये यहाँ पे इनके बारे में अगर देखेंगे तो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने 25 फरवरी 2022 को अहोम जनरल ललिता बारफुकना की चार सौवीं जयंती का शुभारंभ किया। इन्होंने एक युद्ध स्मारक और इनकी डेढ़ सौ मीटर की कांसे की प्रतिमा का भी नींव रखी। ये अलाबोई के युद्ध में हमारे कामरूप जिले को स्वतंत्र कराने वाले एक महान सेनापति थे लचिता बोरफुकना। इन्होंने एक बोल सकते हैं कि उन्नीस सौ इकहत्तर में ब्रह्मपुत्र पर सराय घाटी की लड़ाई के भी नेतृत्व किया था। तो आपसे पूछा जा सकता है कि हमारे यहाँ पर ये कहाँ पर इनकी प्रतिमा है। अच्छा एक बात बताइए, तुम लोगों को ये तो याद हो गया लचिता बोरफुकना की प्रतिमा हमारे आसाम में इनॉग्रेट की गई है, डेढ़ सौ फुट की है। अच्छा एक बात बताओ, अगर किसी ने तुमसे पूछ लिया स्टेचू ऑफ इक्वलिटी <coughs> कहां पर है, स्टेचू ऑफ इक्वलिटी कहां पर है, जल्दी से जवाब देना है। स्टेचू ऑफ इक्वलिटी आपसे अगर पूछा गया स्टेचू ऑफ यूनिटी, जल्दी बताओ स्टेचू ऑफ यूनिटी कहां पे है। दोनों के बारे में पता है कि नहीं, समानता के बारे में जल्दी बताओ। स्टेचू ऑफ यूनिटी कहां पर है, किसकी है <laughs> स्टेचू ऑफ इक्वलिटी? तो यहां पर जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर स्टेचू ऑफ इक्वलिटी जो है ये हमने देखा है कि रामानुजाचार्य की मूर्ति है, जो कि हमने आपको कुछ दिनों पहले बताया था। ये आपको हैदराबाद में देखने को मिलेगी। कितने 216 फीट था ना बेटा, 216 फीट था ना ये, तो 216 फीट की हमारी प्रतिमा है और ये 100% एग्जाम में आने वाली है। यूनिटी के बारे में अगर देखेंगे तो ये हमारे गुजरात में देखने को मिलेगी, गुजरात के नर्मदा नर्मदा नदी के किनारे। अच्छा एक बात तो ये कितने मीटर की है, स्टेचू ऑफ यूनिटी कितने फीट की है, देखिए कौन बताने वाला है, जल्दी से जनता जवाब देगी। कोई भी ऐसा बच्चा नहीं होना चाहिए जो इन दोनों प्रश्नों के बारे में नहीं जानता है।
जनता बोल रही है कि सर स्टेचू ऑफ यूनिटी जो है सरदार पटेल जी की हमारी स्टेचू है और ये हमको देखने को मिलेगी गुजरात में, और इसकी ऊंचाई अभी आपको यहाँ पर कमेंट करके बताना है। तो यहाँ पर जनता बोल रही है सर सही जवाब होना चाहिए एक सौ बयासी मीटर ना, 182 मीटर आपको बताया हुआ है, रामवीर सुतार ने इसको बनाया हुआ है, सभी लोगों को पता है ये जवाब। और आगे बढ़ते अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, एक सौ बयासी मीटर। अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या आता है, 26 जनवरी को वीर सावरकर की कौन सी हमारी पुण्यतिथि मनाई गई? वीर सावरकर छप्पनवीं है, 58वीं है, 60वीं है या 62वीं है? 62वीं, वाह। तो यहाँ पर जनता बोल रही है सर 26 जनवरी के दिन जो वीर सावरकर जी की पुण्यतिथि बनाई गई थी वो थी हमारी छप्पनवीं। तो वीर सावरकर की अगर हम लोग बात करें तो इनके नाम का, इनके बारे में अगर हम लोग पढ़े तो इन्होंने अंडमान और निकोबार के जो जेल है वहां पर पूरे इंडिया का इतिहास लिख दिया, इसीलिए यहाँ की जो कैपिटल है वहां के एयरपोर्ट का नाम है वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो पोर्ट ब्लेयर हमारा जो एयरपोर्ट है उसके नाम क्या है, हमारे वीर सावरकर एयरपोर्ट। काला पानी की सजा इनको यहाँ पर दी गई थी। यह हमारे वीर सावरकर है और इनकी किताब का नाम है फर्स्ट इंडिपेंडेंट वॉर जो था, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम, इनकी किताब का नाम है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। गाइस एक क्वेश्चन है, नैनो पार्टिकल का विकास करके बायोडिग्रेडेबल हमारे जो मेटाबोलाइट का विकास करने वाली यूनिवर्सिटी का नाम बताइए, जिससे कि हमारे जो फसलें हैं उसको प्रोटेक्ट किया जा सकता है, फसलों को बचाया जा सकता है। आईआईटी खड़गपुर है, कानपुर है, आईआईटी गुवाहाटी या मुंबई है। नैनो पार्टिकल आधारित बायोडिग्रेडेबल हमारे जो कार्बेनाइड्स हैं इसको किसने विकसित किया है? तो जनता यहाँ पर बोल रही है सर सही उत्तर होना चाहिए, मुझे तो लग रहा है कि आईआईटी कानपुर के ऊपर जाना चाहिए। आईआईटी कानपुर जितने बच्चे बोल रहे हैं जवाब उनका सही है, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमारे जो फूड वेस्ट है, पेपर वेस्ट है, इन सबसे हमारे जो है वो ये नैनो आ, बोल सकते हैं कि पार्टिकल बेस्ड जो हमारी टेक्नोलॉजी है डेवलप की गई है, जो हमारे फसलों को बचाएगा, फसलों को प्रोटेक्ट करने के लिए बनाया गया है, ठीक है। चैंपियंस लीग सेंट पीटर्सबर्ग से कहां पर शिफ्ट कर दिया गया है? भैया रसिया के ऊपर यही वाले सब प्रतिबंध लग रहे हैं, कोई अपनी सेना नहीं भेज रहा है कि भैया हमारी सेना जाए यूक्रेन भाई साहब की मदद कर दे, सब जो है प्रतिबंध लगा रहे हैं, कोई अपना रा-, राजनीतिक लगा रहा है, कोई इकोनॉमिकल लगा रहा है, कोई स्पोर्ट इवेंट को शिफ्ट कर दे रहा है। तो गाइस सेट, अ, हमारा जो सेंट पीटर्सबर्ग है इसका जो हमारा टूर्नामेंट होना था यूएफए लीग, इसको पेरिस में शिफ्ट कर दिया गया है। जितने लोग यहाँ पर पेरिस बोले हैं उनका जवाब बिल्कुल सही है, फ्रांस ने यहाँ पर शिफ्ट किया हुआ है, ठीक है। तो पेरिस फ्रांस में आपको दिखता है, यहां से अगर देखेंगे तो हमारे सेंट पीटर्सबर्ग में होनी थी रसिया में, इसको यहां पर शिफ्ट कर दिया गया। तो गाइस सिंपल सा क्वेश्चन हो जाता है, आप सभी को याद रखना है। <coughs> यूएफए लीग जो है यूरोपियन फुटबॉल संघों का ये हमारा क्लब है पूरा का पूरा, <coughs> ये हर एक साल में किया जाता है। इसके उपाध्यक्ष का नाम क्या है?
कार्ल एलिक निल्सन है। इसका जो हेडक्वार्टर है, हमारे यूएफए लीग का हेडक्वार्टर कहां पे है? न्यूऑन स्विट्जरलैंड में आपको देखने को मिलेगा। ये भी हमको याद रखना है। चलिए आगे की तरफ चलते, अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी आईटी कंपनी ने मेटावर्स फाउंड्री को लॉन्च किया है? हमारे देश की दूसरी सबसे बड़ी आईटी कंपनी है जिसने ये हमारे इसको लॉन्च किया हुआ है। इन्फोसिस है, टीसीएस है, विप्रो है या एलएनटी है? तो जनता बोले सर आपने दूसरे का जब नाम लिया तो हमारे सामने ये मेटावर्स फाउंड्री जो इमर्जिंग मार्केट है वो यहां पर आई इन्फोसिस के रूप में, क्योंकि पहले नंबर पे कौन सी है? पहले नंबर पे टाटा है, दूसरे नंबर पे इन्फोसिस है, फिर हमारे बाकी कंपनी आती है। तो इन्फोसिस जो है यहां पर अगर आप देखेंगे तो भारत की दूसरी सबसे बड़ी हमारी कंपनी है जिसने मेटावर्स फाउंड्री लॉन्च किया है, जो कि हमारे किसको, एंटरप्रेन्योर्स को खोज करने के लिए, क्लाइंट्स लेने के लिए हमारा एक प्लेटफॉर्म है जो कि हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो ये हमारे इन्फोसिस ने इसकी खोज की हुई है, ठीक है। तो गाइज यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो इन्फोसिस 7 जुलाई 1981 को बना था। इसके करंट में सीईओ है सलील पारेख और इसका मुख्यालय बेंगलुरु में है, तो ये भी हमको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, पूर्व मुख्यमंत्री हेमंद्र नाथ बिस्वाल जिनका हमारे निधन हुआ फरवरी में, ये किस राज्य से संबंधित है? उड़ीसा से हैं, झारखंड से हैं, छत्तीसगढ़ या कर्नाटका? आने वाला क्वेश्चन है, हेमानंद बिस्वाल के ऊपर प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि ये कौन से साल में मुख्यमंत्री बने थे, ये कौन से राज्य से संबंधित हैं। तो यहां पर सही जवाब हो जाएगा ये उड़ीसा से संबंधित मुख्यमंत्री हैं जो कि हमारे जिनका कल निधन हुआ। तो गाइस सबसे पहले उड़ीसा, यहां पर ये हमारा राज्य है। अगर हम इसके बारे में बात करेंगे अभी थोड़ा सा, लेकिन अभी हम यहाँ पे कुछ बात इस करंट न्यूज के बात करते हैं। फरवरी 2022 में उड़ीसा के पूर्व सीएम हेमानंद बिस्वाल का निधन हो गया। ये दो बार बेटा, कितनी बार? दो बार हमारे चुने गए, याद कर लेना। 7 दिसंबर 1989 से 5 मार्च 1990 तक, और फिर उसके बाद से दूसरी बार 99 से 2000, मतलब ज्यादा लंबा टेन्योर नहीं रहा है। ये उड़ीसा के पहले ट्राइबल सीएम थे, ट्राइबल सीएम सबसे पहले यही थे, याद रखिएगा, जिनका कल निधन हो गया है, ठीक है। तो आपको पूछा सकता है कितनी बार, 1989 और उसके बाद से 99 से 2000 तक दो बार बने। अब गाइस उड़ीसा के ऊपर अगर हम लोग बात करें <coughs> तो हमारे देश की सबसे ज्यादा जो खदानें हैं वो हमको कहां पर देखने को मिलेंगी? वो हमको देखने को मिलती है उड़ीसा में। सबसे ज्यादा माइंस जो है वो उड़ीसा में देखने को मिलेंगी। यहां पर हमारा बॉक्साइट का सबसे बड़ा भंडार है। बॉक्साइट मतलब हमारे एल्युमिनियम का और सबसे ज्यादा यहां पर देखने को मिलेगा। गाइस यहां पर कई सारे नेशनल पार्क भी हैं, जैसे कि भीतरकनिका नेशनल पार्क आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि सिमलीपाल नेशनल पार्क आपको यहां पर देखने को मिलेगा। और सबसे खास बात है यहां की चिल्का लेक। चिल्का लेक जो है ये पूरे वर्ल्ड की नहीं, पूरे एशिया की सबसे बड़ी सलाइन वाटर की लेक है। एशिया की बात कर रहा हूं, सबसे बड़ी हमारे सलाइन वाटर की लेक आपको देखने को मिलेगी, है ना। तो यहां पर ये खारे पानी की लेक है, ये डॉल्फिन के लिए बड़ी फेमस है। यहां पर डॉल्फिन आपको देखने को मिलेगा चिल्का लेक में, ठीक है। ये कैसी लेक है? ये लगून लेक है, मतलब समुद्र से कट करके बनी हुई ये लेक है, याद रखिएगा उड़ीसा के बारे में। गाइज यहाँ का जगन्नाथ टेम्पल बड़ा फेमस है। यहाँ के जो हमारे सीएम साहब है, जिनके बारे में आप लोग काफी ज्यादा दिनों से, या अब स्टैटिक पॉइंट हो गया है, नवीन पटनायक जी यहाँ के सीएम साहब हैं और गणेशी लाल यहाँ के गवर्नर साहब हैं। यहाँ की कैपिटल हमारी क्या है? यहाँ की कैपिटल हमारी भुवनेश्वर है। गाइज यहाँ का जो हाई कोर्ट है वो कटक में देखने को मिलेगा और साथ ही साथ यहाँ पर हमारा इंटरनेशनल राइस इंस्टीट्यूट, हमारा जो राष्ट्रीय चावल संस्थान है वो भी कटक में आपको देखने को मिलेगा। पूरे इंडिया का सबसे लंबा डैम जिसको हीराकुंड डैम बोलते हैं वो भी आपको यहां पर देखने को मिलेगा महानदी के ऊपर। गाइस याद हो गया। अगली बार हमारे CGL के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है कि महानदी जो उड़ीसा में आती है इसकी एक सहायक नदी का नाम दिया था जिसका नाम है तेल रिवर। तेल रिवर किसकी सहायक नदी है? तो तेल रिवर जो है ये महानदी की सहायक नदी है जो उड़ीसा में आकर के मिलती है। गाइस ये सारे के सारे प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या हमको याद रहने वाला है। चलिए गाइस, तो यहां पर हमारे कटक में एक उड़ीसा का क्रिकेट स्टेडियम भी है जिसको हम लोग बारामती स्टेडियम के नाम से जानते हैं। ये भी हमारे एग्जाम में पूछा सकता है कि बारामती स्टेडियम कहां पर है, तो ये सारे के सारे हमारे लिए हो जाते हैं महत्वपूर्ण। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या आता है, तो यहां पर हम लोगों ने कुछ व्यक्तियों के नाम जो पढ़े हुए हैं यहाँ अटैच कर दिए हैं, पीडीएफ आपको मिल जाएगी। भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी अभियान की शुरुआत किसने की है? भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी अभियान की शुरुआत किसने की है? Ministry of education, ministry of culture, ministry of external affairs या मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, क्या होना चाहिए? तो यहां पर जनता बोली है कि सर सही जवाब होना चाहिए हमारे भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी। आजकल सेल्फी बहुत चलता है, है ना, जिसको देखो वह इससे कैमरा निकाल लेगा, इसके हाथ से सेल्फी खिंचाएगा, खच खच खच। आजकल दो ही चीज तो चल रहा है, एक कच्चा बादाम के ऊपर रील। भैया अगर आप इंस्टाग्राम गलती से खोल लिए, हम वैसे इंस्टाग्राम खोलते नहीं है लेकिन हम कभी खोल लिए तो भाई साहब पता नहीं कौन सा ऐसे ऐसे करके नाचते हैं सब और उसके ऐसे कच्चा बादाम करते हैं, तो वो आजकल बड़ा गाना चल रहा है। और दूसरा सेल्फी, तो भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी की अभियान हमारे देश के मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन मतलब हमारे शिक्षा मंत्रालय ने इसकी शुरुआत की है। <clears throat> ठीक है, तो आपको याद रखिएगा हमारे जो शिक्षा मंत्रालय है वो किसके पास है? धर्मेश प्रधान जी के पास सौंप दिया गया है, इनसे निकाल करके। तो धर्मेश प्रधान जी के पास ये मंत्रालय है। आप यहाँ पर अपने उद्देश्य को माई गवर्नमेंट इंडिया पर विकसित भाषा में जो हमारे मोबाइल ऐप है उसको हमारे क्या करने के लिए, बढ़ावा देने के लिए इस ऐप को लॉन्च किया गया था, तो ये भी हमको याद रखना है। चलिए आगे तब चलते हैं। <laughs> तो गाइज हमारे शिक्षा राज्य मंत्री सुभाष सरकार है और धर्मेंद्र प्रधान काउंसिल मिनिस्टर है। तो हमारे यहाँ पर जो शिक्षा मंत्री है वो धर्मेंद्र प्रधान है, ये भी हमको याद रखना है। राज्य मंत्री सुभाष सरकार है, तो इन्होंने हमारे स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार का शुभारंभ किया था जिसमें 40 पुरस्कारों को चुना गया था। चलिए आगे की तरफ चलते हैं। बारह वार्षिक एजिस ग्राहम बेल अवार्ड्स में centre for development of telemetrics C dot जिसको हम लोग बोलते हैं, कितने पुरस्कार को जीते हैं? किसकी बात कर रहे हैं? Centre for development of telemetrics कितने पुरस्कार जीते हैं? तो यहां पर जनता बोलेगी सर सही जवाब होना चाहिए। <coughs> यहां पर जनता बोली है सर तीन पुरस्कार, जितने लोग बोल रहे हैं तीन पुरस्कार की तरफ जाना चाहिए, तीन पुरस्कार is right answer. Aegis Graham Bell award जितने लोग बोल रहे हैं जवाब यहां पर तो centre for development of telemetrics. Guys telemetrics obvious सी बात है, ग्राहम बोल ने, ग्राहम बेल ने टेलीफोन की शुरुआत की थी, टेलीफोन की शुरुआत की थी और उसके बाद से इन्हीं के नाम पर ये टेलीमेट्रिक्स अवार्ड दिया जाता है। तो ये हमारे तीन अवार्ड दिए गए हैं, ठीक है। तो लॉकडाउन में किस तरीके से हमारे वेलफेयर के लिए काम करना था, लॉकडाउन प्रबंधन में अभिनव और कोविड नाइनटीन का मुकाबला, ये तीन कैटेगरीज में ये हमारे अवार्ड दिए गए हैं, ठीक। चलिए दोस्तों आगे हम लोग और बात करते हैं। हमारे यहाँ पर D T H brand, D to H का ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया गया है? डिश टीवी इंडिया लिमिटेड ने D to H brand ambassador किसको बनाया है? ऋषभ पंत है, स्मृति मानधाना है, मिताली राज है या विराट कोहली है? जनता क्या लग रहा है? <clears throat> तो यहाँ पर जनता लग रहा है, जनता बोल रही है कि सर सही उत्तर होना चाहिए। हमारे देश में जो आजकल बड़ी चर्चा में है ऋषभ पंत साहब, इनको यहाँ पर ब्रांड एम्बेसडर बनाया डी टू एच ने अपनी टेलीविजन जो हमारे डिश टीवी है उसका, तो डी टू एच के ब्रांड एम्बेसडर बन गए ऋषभ पंत। याद रखना है, डायरेक्ट टू होम हमारी है। तो गाइज ये सारी चीजें हमने एम्बेसडर के नाम अटैच की। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे बोल्ट्जमैन प्राइज दिया गया है इनमें से किसको? बोल्ट्जमैन प्राइज दिया गया दीपक धर को, सतीश रॉय को, अमीर दत्त को या के सिवान को? जल्दी से जनता जवाब देगी, देखे कितने लोग यहां पर जवाब देने वाले फटाफट से। तो बोल्ट्जमैन की अगर सबसे पहले अगर हम लोग बात करें तो बोल्ट्जमैन कांस्टेंट हमारे एग्जाम में रेलवे के पूछा गया है, हमारे एसएससी के एग्जाम में तो अभी तक नहीं पूछा गया, जिसकी वैल्यू होती है 1.38064 into ten to the power minus twenty three. ये हमारे बोल्ट्जमैन कांस्टेंट की वैल्यू होती है, जिसको यूनिट होती है metre square kilogram, इस किलोग्राम सॉरी स्क्वायर नहीं होता है, सेकंड इनवर्स में, और हमारा <coughs> के इनवर्स मतलब कैल्विन इनवर्स। तो ये बोल्ट्जमैन कांस्टेंट की हमारी आ, बोल सकते हैं यूनिट होती है, ये वैल्यू होती है, और ये हमारा पुरस्कार दिया गया है दीपक धर को। तो बोल्ट्जमैन एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने हमारे फिजिक्स की relative kinetic energy of particles के बारे में बताया था। Relative kinetic energy of particles के खोज करने की वजह से इन्होंने एक बहुत बड़ा अचीवमेंट हासिल किया था, और इनके कांस्टेंट को हम लोग ये 1.38 point three eight into ten to power minus twenty three बोलते हैं। ये डायरेक्ट एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, और उनके नाम पर हर साल बोल्ट्जमैन मेडल दिया जाता है और पहले भारतीय बन गए। जब भी पहला भारतीय कोई बनता है तो एग्जाम में पूछा जाएगा, दीपक धर को धर के दे दिया गया है ये मेडल। धर के देने का मतलब पकड़ करके दे दिया गया है। तो बोल्ट्जमैन प्राइज किसको दिया गया गाइज, आपको याद रखना है, सिर्फ एग्जाम में आएगा क्योंकि ये पहले भारतीय बने, इसलिए हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पर ये हमारे दीपक धर साहब है, एक बहुत ही सम्मानीय व्यक्ति है। रिलेटिव थ्योरी ऑफ पार्टिकल्स के काइनेटिक एनर्जी के ऊपर इन्होंने इन्वेंशन किया था और बोल्ट्जमैन प्राइज जीत गए। तो हमारे भारतीयों में यार बहुत दम है, समझ रहे हो कि नहीं। और गाइस देख रहे हो भाई साहब, दोनों लोग दोनों लोगों का जो है चमक रहा है। बधाई हो दीपक धर साहब। चलिए अगले क्वेश्चन, यार ये इनके साथ एक फोटो निकाल लो, हमारी हमारे टेलीग्राम वाले ग्रुप पे भेज देना, ठीक है। फोटो निकाल लो यार, दोनों लोगों का जो है एक जैसा लग रहा है मामला, लग रहा है कि नहीं, तो जरा निकाल लो। तो दीपक धर का नाम सबको याद हो गया, एग्जाम में पूछेगा बोल्ट्जमैन मेडल किसको मिला है, कितने लोग ठोक करके आने वाले हैं, जल्दी जल्दी बताओ कितने लोग करके आने वाले हैं। <clears throat> तो गाइज हमारे यहाँ पर सांख्यिकी भौतिकी के क्षेत्र में जो बोल्ट्जमैन प्राइज दिया जाता है, स्टैटिकल फिजिक्स के क्षेत्र में जो दिया जाता है, वो हमारे किसने जीता है, वो हमारे बिल्कुल आप सभी लोग बोल रहे हैं कि ये हमारे जीता हुआ दीपक धर साहब ने। ये अवार्ड जो यूनिवर्सिटी देती है उसका नाम है Princeton University of John Hopfield. तो ये हमारे इस इन, एक और को दिया गया, मतलब प्रिंसटन यूनिवर्सिटी के जॉन हैफील्ड भी इनके साथ, दीपक धर के साथ इसको साझा करेंगे, मतलब दो लोगों को एक साथ दिया गया है, ठीक है भैया। तो ये कौन सी यूनिवर्सिटी देती है, तो statistical physics for the International Union of Pure and Applied Physics, भैया ये हमारी यूनिवर्सिटी देती है, जिसको हम लोग शॉर्ट में बोलते हैं IUPAP। हम लोगों ने IUPAC पढ़ा हुआ है ना, IUPAC हमारे रेलवे में पूछे जाते हैं, है ना, एसएससी में भी कभी कभी पूछ लेता है। तो IUPAC उसी से बना हुआ है, IUPAP। ये फिजिक्स के लिए, वो केमिस्ट्री के लिए था, प्योर अप्लाइड केमिस्ट्री था, ये प्योर अप्लाइड फिजिक्स है। यहाँ पर ये यूनिवर्सिटी देती है, इन्होंने दीपक धर साहब को और हमारे जॉन हॉपफील्ड दोनों को ये दिया गया है। बहुत बढ़िया तरीके से जनता ने जवाब दे दिया है। गाइस ऊर्जा अवार्ड किसको दिया गया है, तो आप लोगों ने बताया योहान पूनावाला को, पूनावाले ग्रुप के हमारे बोल सकते हैं कि डायरेक्टर है। ग्रेविटिस फाउंडेशन अवार्ड किसको दिया गया है, अमृता फडणवीस को, ठीक है ना। ऊर्जा के हमारे जो अमृता फडणवीस हैं उनको ये अवार्ड दिया गया है। गाइज यहाँ पे अगर देखेंगे तो डॉक्टर अनिल प्रकाश जोशी जी को मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड दिया गया। किसको, तो हमने आपको बताया था कि मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड जिनका प्रकाश सब जगह फैला हुआ है, ऐसे अनिल प्रकाश को दिया गया है। शायद याद होना चाहिए, इसलिए मैंने यहाँ पे ये नाम अटैच कर दिए हैं। अच्छा गाइज यहाँ पे world's smallest wearable air purifier किसने बनाया है? भाई साहब एयर को प्यूरिफाई करके लीजिए, कोई वायरस नहीं, कोई बैक्टीरिया नहीं, एयर को प्यूरिफाई करके लीजिए। तो गुवाहाटी है, कानपुर है, दिल्ली या मुंबई है। भाई साहब एक बात बताइए, ये अगर मैंने क्वेश्चन पढ़ा नहीं होता, एक बात मैंने पढ़ा नहीं है क्वेश्चन ये, अब मुझे इस पे तुक्का मारना है <laughs> तुक्का मारना है तो किसके ऊपर मारेंगे? तो गाइस सानिया, यही है हमारा अवेयरनेस, यही हमारा करंट अफेयर्स अवेयरनेस कि हम कितने अवेयर हैं। रोज हम पेपर में पढ़ते हैं दिल्ली के पॉल्यूशन के बारे में, दिल्ली के स्मॉग के बारे में कि भैया वहां पर एयर सबसे ज्यादा पॉल्यूटेड है। मैं तो होता तो खेल जाता जुआ, क्या तुम भी खेलोगे कि नहीं भाई? देखो एक दो क्वेश्चन में अपने दिमाग का प्रयोग करना है, खेल जाना है जुआ। देखते हैं कि हमारे कंप्यूटर जी सहमत है मेरे इस बात से कि नहीं। कंप्यूटर जी बिल्कुल सहमत है। तो दुनिया का सबसे छोटा हमारा वियरेबल एयर प्यूरिफायर जो है वो हमारे आईआईटी दिल्ली ने बनाया हुआ है। तो गाइस ये हमारे आईआईटी दिल्ली है जिसने हमारे, देखो ये सारी बातें तो हमने पढ़ना ही है, ये पढ़ना ही है, लेकिन भैया एसएससी का एग्जाम में सबसे पहले तो हमको बताना है कि थीसिस नहीं लिखनी है। थीसिस समझते हो कि नहीं? जो लोग पीएचडी की तरफ बढ़ रहे हैं वो जानते होंगे। हमको यहाँ पर भैया देखो हिस्ट्री भी पढ़नी है, ज्योग्राफी भी पढ़नी है, स्टैटिक भी पढ़नी है, पॉलिटी भी पढ़नी है, साइंस भी पढ़नी है, स्टैटिक भी पढ़नी है, करंट अफेयर पढ़ना है। अब ऐसा पढ़ना है कि दिमाग में घुसा रहे। और उसके बाद ये तो सिर्फ 25 नंबर 25 क्वेश्चन का सवाल है। इंग्लिश कौन पढ़ेंगे? हमारे फूफा। अब मैथ कौन पढ़ेगा? चचा मैं पढ़ने जाएंगे। सबका समागम लेकर के एग्जाम में बैठना है। और फिर उसके बाद से हमारा जो है ट्यूबलाइट का कनेक्शन होना चाहिए कि सारी चीजें याद आ जाए। तो हमको कुछ इस तरीके से रिलेट करना है चीजों को कि एग्जाम में याद रहे। वो कैप्स पढ़ने का तरीका हो, सिनो एंटो को ऐसे रिलेट करो कि भैया याद आ जाए, आपको दिमाग में वो बैठ जाए देखते ही कि भैया इसका ये होना चाहिए। तो भैया इस तरीके से पढ़ना है। और मैं भैया देखो मैं पहले बोल रहा हूं, मुझको चाहिए सबसे पहले, मैं तुमको नहीं बोला कि तुम इनकम टैक्स के ऑफिस में बैठे हुए, मुझको चाहिए सबसे पहले प्री क्वालिफाई। सबसे पहले छोटा लक्ष्य बनाते हैं, प्री को क्वालिफाई करना है। और भैया देखो मैं रोज तुम लोगों को कसम खिलाता हूं, फिर से कसम खिला रहा हूं, कसम है तुमको कि अगर तुमने प्री को क्वालिफाई नहीं किया, ठीक है ना। तो सभी लोगों को छोटा लक्ष्य बनाना है, जिनका आईसीआर का एग्जाम है पहले तो उसको भी फोकस करेंगे, है ना। तो छोटे लक्ष्य बनाते हैं, प्री को क्वालिफाई करना है। यहां पे मैंने लिख दिया प्री को क्वालिफाई करना है, सबसे पहला लक्ष्य है। उसके बाद आगे देखेंगे, प्री में तहलका मचाना है। क्या लिख दिया हमने? तहलका। और तहलका ऐसा मचना चाहिए कि भैया 80% से 90% क्वेश्चन हमारे सही होने चाहिए एक्यूरेसी के साथ। समझ रहे हो कि नहीं? हाँ, फुल इज्जत चाहिए <laughs> फुल इज्जत चाहिए हमको। तो गाइज यहाँ पर आईआईटी दिल्ली ने एक स्टार्टअप दुनिया का सबसे छोटा पहनने योग्य वायु शोधक को लॉन्च किया। एयर प्यूरिफायर की हिंदी देखिए, वायु शोधक को लॉन्च किया है, यह दावा करते हुए कि N95 face mask जितना यह प्रभावी है, ठीक है। इसके अनुसार nano cleaning global नासो 95 N95 grade general filter, यह एक उपयोगकर्ता नाक के छिद्र के ऊपर चिपक जाएगा और जितने भी बैक्टीरिया वायरल इंफेक्शन है सबको रोक करके तुमको चमाचम चमका देगा। समझ रहे हो, तुमको एकदम चमका मारेगा ये मास्क है। तो भैया देखो पहले के जमाने में ये सब चीजें नहीं होती थी। पहले के जमाने में जो है हमारे बिहार में चलता था और यूपी में भी चलता था एगो गमछा। गमछा जानते हो?
गमछा इसे डालते थे लाल रंग का, उसके बाद से जहां धूल उल पड़ी ऐसे गमछा ढक लिए, है ना, उसको सर के ऊपर भी ढक लेते थे, तो मल्टीपर्पज होता था। आजकल सब एन नाइन्टी फाइव, ये वाला मास्क, ये प्यूरिफायर लगा लो, ये लगा लो, वो लगा लो, टोपा बन जाओ, घूम, बने घूमो। पहले के जमाने में बढ़िया गमछा डाला, है ना, राजस्थान में बहुत चलता है, जिसको पग बोलते हैं, पगड़ी के रूप में उसको भाई से डाला फिर निकल लिया भैया अपना, भैया एकदम भोकाल ही मेंटेन रहता था। तो गाइज आज ही के आज के हमारे क्वेश्चन है, सबसे पहले आज है हमारा साइंस डे, तो साइंस डे का थीम आपको बताना है। साइंस डे का थीम ये मेरी तरफ से सभी को क्वेश्चन बताना है। यूक्रेन की कैपिटल क्या है, मीराबाई चानू कौन से स्टेट से बिलोंग करती हैं, उड़ीसा के सीएम साहब का नाम क्या है, और नागरहोल टाइगर जो है वो कहां पर आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों याद रखिएगा हमारे ये पांचों क्वेश्चन के जवाब आज के कमेंट बॉक्स में सबके पढ़ूंगा, चाहे वो बिमल हो, चाहे नैन्सी हो, श्रीकांत हो। जो लोग यहाँ पर नहीं करेंगे मैं कल उनको पूछूंगा, क्योंकि मुझको चाहिए फुल इज्जत। फुल इज्जत समझ रहे हो कि नहीं, मुझको चाहिए सिलेक्शन, मेरी फुल इज्जत तभी होगी। और दूसरा, आज अगर testbook पास आप लेना चाहते हो, जहां पर आपको मिलते हैं 480 अलग अलग एग्जाम्स के 36,000 से भी ज्यादा मॉक टेस्ट, भैया इतने सारे जीरो, और ये जीरो रोज बढ़ते चले जा रहे हैं। आज इनरोल करने पर आपको मिलने वाला है क्या, तो आपको मिलने वाला है सबसे पहले तो 12 और 6 18 महीने, मतलब 6 महीने का एडिशनल है, 18 महीने का मतलब मेंस वाले भी तुम्हारे कवर हो जाएंगे। और साथ ही साथ क्या मिलेगा बाबू, देखो साथ ही साथ आपको मिलेगा ये तीन सौ निन्यानवे रुपए का। लेकिन हम कह रहे हैं कि ये तीन सौ निन्यानवे आम लोग खरीदेंगे, जो खास लोग हैं वो लगाएंगे पैक पास। अबे पैक लगाना नहीं है, पैक पास कूपन कोड है, पी ए सी के नहीं है, P A C P A S S. क्या हो जाएगा ये, कितने का हो जाएगा, तीन सौ साठ रुपए का। गोपी तीन सौ साठ रुपए का, मतलब एक रुपए से भी कम का, समझ रहे हो कि नहीं। इतने में तो कमला पसंद भी नहीं आती साल भर की, समझ रहे हो। तो यहां पर तीन सौ साठ रुपए अट्ठारह महीने के, और साथ ही साथ किसी एक लक्की विनर को मिलेगा, आज अंतिम दिन है, थार जीतने का मौका, थार जीतने का मौका मिलेगा, किसी एक लक्की विनर को थार जीतने का मौका मिलेगा। तो गाइज इसी उम्मीद के साथ आज हम लोग यहीं पर अलविदा लेते हैं, लेकिन साढ़े दस बजे मिलेंगे एसएससी के मॉक टेस्ट की क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, जय हिंद गाइज। एंड <laughs> देखते हैं यूक्रेन का क्या होता है, उम्मीद करते हैं कि वो जल्दी ही समझ जाए बात को, और भैया ये जो युद्ध युद्ध है सब रुक जाए और झमाझम काम हो जाए। झमाझम समझते हो कि नहीं? बाय गाइस, टेक केयर, अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ाई करिए, और जल्दी ही जो है मिलेंगे हम लोग साढ़े दस बजे।